हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel IAIT Smart Learn में। आज मैं आप सभी के लिए 10th History का चैप्टर 1 का Mvvi Objective Questions answers लेकर के आई हूँ। यदि आप 2024 में एग्ज़ाम देने वाले हैं तो ये सारे सवाल आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, आप इसे ज़रूर याद कर लीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। और यदि आप इन सवालों के जवाब जानते होंगे तो कमेंट करके जवाब अवश्य दीजिए। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप किसी भी सब्जेक्ट का वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैप्टर 1 का नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद। आपका पहला प्रश्न है, फ्रांस की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? आपका ऑप्शन है ए प्रजातंत्र शासन, बी निरंकुश शासन, सी गिरफ्तारी पत्र, डी मनसबदारी प्रथा। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी निरंकुश शासन। फ्रांस की क्रांति का प्रमुख कारण निरंकुश शासन था। आपका अगला सवाल है, फ्रांस में किस शासक वंश की स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी? ये क्वेश्चन 2014 के एग्जाम में पूछा गया था। फ्रांस में किस शासक वंश की स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी? आपका ऑप्शन है ए हैब्सबर्ग, बी आर्लिया वंश, सी बुर्बो वंश, डी जारशाही। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बुर्बो वंश। फ्रांस में बुर्बो वंश की स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी। आपका अगला सवाल है, नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? ये क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके लिए वीवीआई है। ये आपके लिए वीवीआई है।
आपका ऑप्शन है ए सत्रह सौ नवासी में, बी सत्रह सौ इक्यानवे में, सी अठारह सौ एक में, डी अठारह सौ चार में। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 1804 में। नेपोलियन संहिता 1804 में लागू की गई। आपका अगला सवाल है, वियना सम्मेलन कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? वियना सम्मेलन का अध्यक्ष कौन था? आपका ऑप्शन है A Napoleon Bonaparte, B Louis अठारहवा, सी चार्ल्स दसम, डी मेटरनिख। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी मेटरनिख। वियना सम्मेलन का अध्यक्ष मेटरनिख था। आपका अगला सवाल है, मेटरनिख व्यवस्था का उद्देश्य क्या था? आपका ऑप्शन है ए गणतंत्र की स्थापना करना, बी प्रजातंत्र की स्थापना करना, सी पुरातन व्यवस्था की पुनर्स्थापना, डी नेपोलियन की पुनर्स्थापना। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पुरातन व्यवस्था की पुनर्स्थापना। मेटरनिख व्यवस्था का उद्देश्य पुरातन व्यवस्था की पुनर्स्थापना था। आपका अगला सवाल है, मेटरनिख कौन था? आपका ऑप्शन है ए ऑस्ट्रिया का चांसलर, बी फ्रांस का सम्राट, सी रूस का जार, डी प्रसा का चांसलर। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए ऑस्ट्रिया का चांसलर। मेटरनिख जो था वह ऑस्ट्रिया का चांसलर था। चांसलर का अर्थ होता है प्रधानमंत्री। मेटरनिख ऑस्ट्रिया का प्रधानमंत्री था। आपका अगला सवाल है, किसने कहा था फ्रांस जब छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है? आपका ऑप्शन है A Napoleon, B Hitler, C Metternich, D Garibaldi. आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी मेटरनिख। मेटरनिख ने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। आपका अगला सवाल है, नेपोलियन कोड में कुल कितने कोड थे? आपका ऑप्शन है ए तीन, बी पाँच, सी चार, डी सात। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी पाँच। नेपोलियन कोड में कुल पाँच कोड थे। आपका अगला सवाल है, रोमानीवाद क्या था? आपका ऑप्शन है ए एक राजनीतिक आंदोलन, बी एक सांस्कृतिक आंदोलन, सी एक आर्थिक क्रांति, डी एक धार्मिक क्रांति। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एक सांस्कृतिक आंदोलन। रोमानीवाद एक सांस्कृतिक आंदोलन था। आपका अगला सवाल है, इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? आपका ऑप्शन है ए उत्तरी अमेरिका, बी दक्षिण अमेरिका, सी यूरोप, डी पश्चिम एशिया। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यूरोप। रोजाना ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, मारियान किस देश के राष्ट्रवाद का प्रतीक था? आपका ऑप्शन है A France, B Germany, C Italy, D रूस। मारियान फ्रांस देश के राष्ट्रवाद का प्रतीक था। आपका अगला सवाल है, राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म किस घटना से माना जाता है? आपका ऑप्शन है ए पुनर्जागरण, बी धर्म सुधार आंदोलन, सी गौरवपूर्ण क्रांति, डी फ्रांस की क्रांति। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पुनर्जागरण। राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म पुनर्जागरण घटना से माना जाता है। आपका अगला सवाल है, वियना कांग्रेस कब हुआ था? वियना कांग्रेस कब हुआ था? ये क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। आपका ऑप्शन है ए 1815, बी 1818, सी 1820, डी 1848। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 1815। वियना कांग्रेस 1815 ईस्वी में हुआ था। ये क्वेश्चन आपके लिए भी भी आई है। आपका अगला सवाल है, 1830 की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ? ये क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। आपका ऑप्शन है ए संघीय शासन व्यवस्था, बी संवैधानिक राजतंत्र, सी निरंकुश राजतंत्र, डी गणराज्य। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी संवैधानिक राजतंत्र। आपका अगला सवाल है, एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ? आपका ऑप्शन है ए 1688 में, बी 1707 में, सी 1788 में, डी 1807 में। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 1760 में। एक्ट ऑफ यूनियन 1707 में पारित हुआ। आपका अगला सवाल है, यंग यूरोप का संस्थापक कौन था? ये क्वेश्चन 2019 के एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके लिए वीवीआई है। यंग यूरोप का संस्थापक कौन था? आपका ऑप्शन है A Mazzini, B Garibaldi, C Victor Emmanuel, D Mussolini. आपका राइट आंसर होगा option A Mazzini. Young Europe का संस्थापक मेजनी था। आपका अगला सवाल है, इटली के एकीकरण का मसीहा किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए नेपोलियन बोनापार्ट को, बी मेजनी को, सी काउंट काबूर को, डी गैरीबाल्डी को। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मेजनी को। इटली के एकीकरण का मसीहा मेजनी को कहा जाता है। ये आप सब लोग याद कर लीजिए कि इटली के एकीकरण का मसीहा मेजनी को कहा जाता है और तलवार गैरीबाल्डी को कहा जाता है और राजनीतिज्ञ काउंट काबूर को कहा जाता है। इटली के एकीकरण का मसीहा मेजनी को, तलवार गैरीबाल्डी को और राजनीतिज्ञ काउंट काबूर को। आपका अगला सवाल है, मेजनी का संबंध किस संगठन से था? आपका ऑप्शन है ए लाल सेना, B Carbonari, C Felix Historia, D Diet. Historia यहाँ पे गलती हो चुका है टाइप में, आप लोग ध्यान दे लीजिएगा, ऐसे होता। आपका अगला सवाल है, किसने अपनी कूटनीति के बल पर इटली की समस्या को संपूर्ण यूरोप की समस्या बना दिया? आपका ऑप्शन है ए काउंट काबूर ने, बी गैरीबाल्डी ने, सी मेजनी ने, डी विक्टर इमैनुएल ने। आपका राइट आंसर होगा ए काउंट काबूर ने।
काउंट काबूर ने अपनी कूटनीति के बल पर इटली की समस्या को संपूर्ण यूरोप की समस्या बना दिया। आपका अगला सवाल है, यंग इटली का संस्थापक कौन था? आपका ऑप्शन है A Cavour, B Garibaldi, C Mazzini, D Mussolini. Young Italy का संस्थापक मेजनी था, इसलिए आपका राइट आंसर सी होगा, मेजनी। आपका अगला सवाल है, लाल कुर्ती का गठन किसने किया था? आपका ऑप्शन है A Cavour, B Mazzini, C Bismarck, D Garibaldi. आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गैरीबाल्डी। लाल कुर्ती का गठन गैरीबाल्डी किया था। रोजाना ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, काबूर कौन था? काबूर कौन था? आपका ऑप्शन है ए जर्मनी का राजा, बी इटली का प्रधानमंत्री, सी इटली का राजा, डी जर्मनी का मंत्री। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इटली का प्रधानमंत्री। काउंट काबूर जो था वह इटली का प्रधानमंत्री था। आपका अगला सवाल है, फ्रेंड्स ऑफ इटली नामक संस्था का गठन किसने किया था? फ्रेंड्स ऑफ इटली नामक संस्था का गठन किसने किया था? आपका ऑप्शन है ए जियोबॉडी ने, बी चार्ल्स एल्बर्ट ने, सी विक्टर इमैनुएल ने, डी मेजनी ने। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी मेजनी ने। फ्रेंड्स ऑफ इटली नामक संस्था का गठन मेजनी ने किया था। आपका अगला सवाल है, कार्बोनारी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? कार्बोनारी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आपका ऑप्शन है ए 1810 में, बी 1815 में, सी 1830 में, डी 1848 में। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 1810 में। कार्बोनारी की स्थापना 1810 में हुई थी। आपका अगला सवाल है, गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? ये क्वेश्चन 2014 के एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके लिए वीवीआई है।
आपका ऑप्शन है ए सिपाही, बी किसान, सी जमींदार, डी नाविक। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी नाविक। गैरीबाल्डी पेशे से नाविक था। आपका अगला सवाल है, काउंट काबूर को विक्टर इमैनुएल ने किस पद पर नियुक्त किया? यह क्वेश्चन 2017 और 20 के एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके लिए वीवीआई है। काउंट काबूर को विक्टर इमैनुएल ने किस पद पर नियुक्त किया था? आपका ऑप्शन है ए सेनापति, बी फ्रांस में राजदूत, सी प्रधानमंत्री, डी गृह मंत्री। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी प्रधानमंत्री। काउंट काबूर को विक्टर इमैनुएल ने प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त किया। आपका अगला सवाल है, इटली के एकीकरण में निम्न में से किसका संबंध नहीं है? ये क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया है। ये आपके लिए वीवीआई है। इटली के एकीकरण में निम्न में से किसका संबंध नहीं है? आपका ऑप्शन है ए बिस्मार्क का, बी मेजनी का, सी काउंट कावूर का, डी गैरीबाल्डी का। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बिस्मार्क का। इटली के एकीकरण में बिस्मार्क का संबंध नहीं है। आपका अगला सवाल है, विलियम प्रथम कहाँ का शासक था? आपका ऑप्शन है ए इटली का, बी प्रसा का, सी ऑस्ट्रिया का, डी यूनान का। विलियम प्रथम प्रसा का शासक था, इसलिए आपका राइट आंसर बी होगा, प्रसा का। आपका अगला सवाल है, जालवेराइन की स्थापना किस राज्य ने की थी? ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही वीवीआई है। जालवेराइन की स्थापना किस राज्य ने की थी? आपका ऑप्शन है ए प्रसा ने, बी ऑस्ट्रिया ने, सी सार्डिनिया ने, डी नेपल्स ने। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए प्रसा ने। जालवेराइन की स्थापना प्रसा ने की। आपका अगला सवाल है, सिडान का युद्ध किसके बीच हुआ था? सिडान का युद्ध किसके बीच हुआ था? यह क्वेश्चन आपके लिए वीवीआई है।
आपका ऑप्शन है ए ऑस्ट्रिया प्रसा के बीच, बी प्रसा डेनमार्क के बीच, सी प्रसा फ्रांस के बीच, डी इटली रोम के बीच। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी प्रसा फ्रांस के बीच। सिडान का युद्ध प्रसा और फ्रांस के बीच हुआ था। आपका अगला सवाल है, बिस्मार्क किस विद्वान की विचारधारा से प्रभावित था? आपका ऑप्शन है ए रूस की, बी हिगेल की, सी अशडाट की, डी जैकब की। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हिगेल की। बिस्मार्क हिगेल विद्वान की विचारधारा से प्रभावित था। आपका अगला सवाल है, जर्मनी एवं इटली के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? ये क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। आपका ऑप्शन है ए इंग्लैंड, बी रूस, सी ऑस्ट्रिया, डी प्रसा। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी ऑस्ट्रिया। जर्मनी एवं इटली के एकीकरण के विरुद्ध ऑस्ट्रिया था। आपका अगला सवाल है, नेपोलियन ने जर्मनी में किस संघ की स्थापना की? आपका ऑप्शन है ए ट्रांसपेडेन संघ की, बी सिसेल्पाइन संघ की, सी राइन संघ की, डी इनमें से कोई नहीं। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइन संघ की। नेपोलियन ने जर्मनी में राइन संघ की स्थापना की। रोजाना ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? आपका ऑप्शन है ए क्रीमिया का युद्ध, बी सेडोवा का युद्ध, डी सी प्रसा डेनमार्क का युद्ध, डी सिडान का युद्ध। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सिडान का युद्ध। सिडान का युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ। आपका अगला सवाल है, जर्मेनिया क्या थी? आपका ऑप्शन है ए ब्रिटिश राष्ट्र का प्रतीक, बी जर्मन राष्ट्र का प्रतीक, सी रूसी राष्ट्र का प्रतीक, डी ऑस्ट्रियन सम्राट का प्रतीक। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जर्मन राष्ट्र का प्रतीक। जर्मेनिया जर्मन राष्ट्र का प्रतीक था। आपका अगला सवाल है, जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? आपका ऑप्शन है ए 1890 ईस्वी में, बी 1848 ईस्वी में, सी 1871 ईस्वी में, डी 1870 ईस्वी में। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 1871 ईस्वी में। जर्मनी का एकीकरण 1871 ईस्वी में पूरा हुआ। आपका अगला सवाल है, जालवेरिन एक कैसी संस्था थी? आपका ऑप्शन है ए क्रांतिकारियों की, बी व्यापारियों की, सी विद्वानों की, डी पादरी सामंतों की। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी व्यापारियों की। जालवेरिन एक व्यापारियों की संस्था थी। आपका अगला सवाल है, सेडोवा के युद्ध में किसकी पराजय हुई? यहाँ पे सेडोवा टाइप में मिस हो चुका है। सेडोवा सेडोवा के युद्ध में किसकी पराजय हुई? ये आपके लिए वीवीआई है। आपका ऑप्शन है ए ऑस्ट्रिया की, बी प्रसा की, सी नेपल्स की, डी सार्डिनिया की। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए ऑस्ट्रिया की। सेडोवा के युद्ध में ऑस्ट्रिया की पराजय हुई। आपका अगला सवाल है, बिस्मार्क क्या था? बिस्मार्क क्या था? आपका ऑप्शन है ए कवि, बी नाटककार, सी संगीतज्ञ, डी कूटनीतिज्ञ। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी कूटनीतिज्ञ। बिस्मार्क जो था वह कूटनीतिज्ञ था। आपका अगला सवाल है, हिगेल कौन था? ये क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया है। ये आपके लिए वीवीआई है।
हिगेल कौन था? आपका ऑप्शन है ए जर्मन का चांसलर, बी राजनीतिज्ञ, सी दार्शनिक, डी इनमें से कोई नहीं। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी दार्शनिक। हिगेल दार्शनिक था। आपका अगला सवाल है, सन 1870 में फ्रांस और प्रशा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? ये क्वेश्चन 2015 के एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके लिए वीवीआई है। सन 1870 में फ्रांस और प्रशा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? आपका ऑप्शन है ए सेडान, बी सेडोवा में, सी साइराइन में, डी फ्रैंकफर्ट में। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सेडान में। सन 1870 में फ्रांस और प्रशा के बीच युद्ध सेडान में हुआ, इसलिए इसे सेडान का युद्ध कहा जाता है। आपका अगला सवाल है, किस संधि द्वारा जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? आपका ऑप्शन है ए डेनमार्क की संधि, बी गैस्टीन की संधि, सी प्राग की संधि, डी फ्रैंकफर्ट की संधि। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी फ्रैंकफर्ट की संधि। आपका अगला सवाल है, सेल्सविग और होल्स्टीन का संबंध किस देश के एकीकरण से है? आपका ऑप्शन है ए इटली के एकीकरण से, बी जर्मनी के एकीकरण से, सी यूनान के एकीकरण से, डी अमेरिका के एकीकरण से। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जर्मनी के एकीकरण से। आपका अगला सवाल है, जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? ये क्वेश्चन 2014 और 2016 के एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके लिए वीवीआई हो सकता है। आपका ऑप्शन है ए लुई अठारहवा, B Napoleon Bonaparte, C Napoleon तृतीय, डी बिस्मार्क। आपका राइट आंसर होगा Option B Napoleon Bonaparte. German Rhine राज्य का निर्माण नेपोलियन बोनापार्ट ने किया था। आपका अगला सवाल है, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? ये क्वेश्चन 2020 के एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके लिए VVI है। रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? आपका ऑप्शन है ए मेजनी ने, बी हिटलर ने, सी बिस्मार्क ने, डी विलियम ने। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बिस्मार्क ने। रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन बिस्मार्क ने किया था। आपका अगला सवाल है, फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? यह क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया है। फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? ये आपके लिए VVI है। आपका ऑप्शन है ए 1864 में, बी 1866 में, सी 1870 में, डी 1871 में। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 1871 में। फ्रैंकफर्ट की संधि 1871 में हुई। आपका अगला सवाल है, सेडान युद्ध कब हुआ? सेडान युद्ध कब हुआ? यह क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। आपका ऑप्शन है ए 1871 में, बी 1870 में, सी 1848 में, डी 1815 में। आपका राइट आंसर होगा बी 1870 में। बी 1870 में। आपका अगला सवाल है, जर्मनी के एकीकरण का प्रमुख वास्तुकार कौन था? ये क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। आपका ऑप्शन है A Mazzini, B Garibaldi, C Lenin, D Bismarck. आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी बिस्मार्क। आपका अगला सवाल है, 1871 में कौन सी संधि हुई थी? ये क्वेश्चन 2021 में पूछा गया था। आपका ऑप्शन है ए फ्रैंकफर्ट की संधि, बी पेरिस की संधि, सी वियना कांग्रेस की संधि, डी इनमें से कोई नहीं। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए फ्रैंकफर्ट की संधि। आपका अगला सवाल है, जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था? यह क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। आपका ऑप्शन है A Count Cavour, B Bismarck, C Garibaldi, D Mazzini. Germany के एकीकरण के लिए गैरीबाल्डी उत्तरदायी था, इसलिए आपका राइट आंसर सी होगा, सी गैरीबाल्डी। आपका अगला सवाल है, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता था? ये क्वेश्चन 2019 के एग्जाम में पूछा गया था। ये आपके लिए वीवीआई है। यूरोप का मरीज किसे कहा जाता था? आपका ऑप्शन है ए तुर्की, बी इटली को, सी इंग्लैंड को, डी फ्रांस को। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए तुर्की को। यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता था। आपका अगला सवाल है, यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं विज्ञान प्रेरणा का स्रोत रहा है? आपका ऑप्शन है ए जर्मनी, बी यूनान, सी तुर्की, डी इंग्लैंड। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यूनान। आपका अगला सवाल है, यूनान के स्वतंत्रता संग्राम में किसकी पराजय हुई? आपका ऑप्शन है ए यूनान की, बी तुर्की की, सी रूस की, डी फ्रांस की। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तुर्की की। यूनान के स्वतंत्रता संग्राम में तुर्की की पराजय हुई। रोजाना ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, अठारह सौ उनतीस ईस्वी की एंड्रियानोपुल संधि किस देश के साथ हुई? अठारह सौ उनतीस ईस्वी की एंड्रियानोपुल की संधि किस देश के साथ हुई? ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही वीवीआई है। आपका ऑप्शन है ए रूस, बी यूनान, सी ब्रिटेन, डी पोलैंड। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए रूस। आपका अगला सवाल है, यूरोपीय सभ्यता का पालना किस देश को कहा जाता है? आपका ऑप्शन है A Italy, B Rome, C Spain, D यूनान। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यूनान। यूरोपीय सभ्यता का पालना यूनान देश को कहा जाता है। आपका अगला सवाल है, हंगरी की भाषा क्या थी? हंगरी की भाषा क्या थी? आपका ऑप्शन है ए इतालवी भाषा, बी मैग्यार भाषा, सी पोलिश भाषा, डी फ्रेंच भाषा। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मैग्यार भाषा। हंगरी की भाषा मैग्यार भाषा थी। आपका अगला सवाल है, यूरोपीय राष्ट्रवाद से प्रभावित होकर किस भारतीय शासक ने जैकोबिन क्लब की स्थापना की? यूरोपीय राष्ट्रवाद से प्रभावित होकर किस भारतीय शासक ने जैकोबिन क्लब की स्थापना की? आपका ऑप्शन है A Hyder Ali, B Tipu Sultan, C Safdar Jung, D Shivaji. आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी टीपू सुल्तान। आपका अगला सवाल है, उन्नीसवीं शताब्दी में यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास का क्या परिणाम हुआ? आपका ऑप्शन है ए साम्राज्यवाद का विकास, बी उपनिवेशवाद का विकास, सी निरंकुश राज्यों की स्थापना, डी राष्ट्रीय राज्यों की स्थापना। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी राष्ट्रीय राज्यों की स्थापना। इसी तरीके से आपका चैप्टर वन का सारा भी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होता है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास भी वीडियो को शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।